आज हम इस वीडियो में gas gangrene की lab diagnosis के बारे में बात करेंगे, यानी Clostridium perfringens की जो डिजीज़ है gas gangrene, उसके बारे में बात करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं स्पेसिमेन। किसी भी lab diagnosis को करने का सबसे पहला स्टेप स्पेसिमेन है, तो स्पेसिमेन से स्टार्ट करते हैं। आ, क्योंकि gas gangrene में हम आ, किसी वुंड का, किसी लीजन का हम एक्सुडेट ले सकते हैं, नेक्रोटिक टिश्यू एक्सुडेट ले सकते हैं, या मसल टिश्यू हम इसमें एज ए स्पेसिमेन यूज़ कर सकते हैं। अगर हम इसके डायरेक्ट माइक्रोस्कोपी की बात करें तो आफ्टर ग्राम स्टेनिंग हमें gram positive bacilli Clostridium perfringens के केस में दिख सकते हैं। और अगर हम culture की बात करें तो हम इसमें ब्लड अगार का यूज़ कर सकते हैं। तो ब्लड अगार पे सैंपल को इनोकुलेट करने के बाद, इंक्यूबेट करने के बाद एट 37 डिग्री सेल्सियस हमें हीमोलिसिस देखने को मिलती है। और हीमोलिसिस, जैसे मैं पहले भी बता चुका हूँ, एक ट्रांसपेरेंट जोन होता है अराउंड कॉलोनीज। क्या होता है कि ऐसे बैक्टीरिया जो ब्लड को या आरबीसीज को ब्रेक डाउन करने की कैपेसिटी रखते हैं, तो वो क्या करते हैं, अपने अराउंड कॉलोनी के अराउंड एक ट्रांसपेरेंट जोन फॉर्म करते हैं, तो हम जिसे कहते हैं हीमोलिसिस या हीमोलिटिक जोन। इसके अलावा हम कुक्ड मीट ब्रॉथ यानी सीएमबी इसका शॉर्ट फॉर्म है, कुक्ड मीट ब्रॉथ पे भी हम क्लोस्ट्रीडियम को ग्रो कर सकते हैं। इसमें भी जब हम बैक्टीरिया को इनोकुलेट करते हैं, उसके बाद इंक्यूबेट करते हैं, तो हमें दिखता है कि मीट पीसेस जो होते हैं, रॉबर्टसन कुक्ड मीट में मीट पीसेस होते हैं, उनका कलर पिंकिश हो जाता है। बट ये मीट पीसेस डाइजेस्टेड नहीं होते हैं, सिर्फ इनका कलर क्या होता है, पिंक हो जाता है। तो ये बैक्टीरिया की प्रेजेंस में एक्चुअली पिंक होता है। तो पिंकिश कलर मीट पीसेस का ये शो करता है कि बैक्टीरिया की प्रेजेंस यानी Clostridium perfringens की प्रेजेंस है। इसके अलावा हम इसके लिए एनिमल पैथोजेनेसिटी टेस्ट भी करते हैं। इसमें हमने क्या करना है कि कुक्ड मीट ब्रॉथ में जो 24 आवर का ग्रोन culture है उसे हम पहले इस टेस्ट से पहले ही हम क्या कर देंगे, ग्रो करवा लेंगे, और उस ब्रॉथ का 0.1 एम एल हम क्या कर देंगे, गिनी पिग में, हेल्दी गिनी पिग में जो लेबोरेटरी एनिमल है उन उसमें इंट्रामस्कुलरली उसमें इंजेक्ट कर लेंगे। और इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन के बाद हम क्या करेंगे, 24 आवर तक इसे ऑब्जर्व करेंगे और 24 आवर बाद अगर ये बैक्टीरिया वहाँ प्रेजेंट है तो एनिमल की क्या हो जाएगी, डेथ हो जाएगी। और एनिमल की डेथ के बाद हम इसके स्प्लीन को और हार्ट को हार्वेस्ट कर लेंगे और हम ये देख पाते हैं उस स्प्लीन या हार्ट से हम बैक्टीरिया को आसानी से रिकवर कर सकते हैं। तो ये भी एक टेस्ट यूज होता है as a animal pathogenicity test. इसके अलावा ये कुछ biochemical भी प्रोड्यूस करता है जो इसके आइडेंटिफिकेशन फीचर है। जैसे Clostridium perfringens क्या है, एक सैक्रोलिटिक बैक्टीरिया है। सैक्रोलिटिक मतलब saccharide means sugar, lytic means breakdown करने वाला, ये शुगर को ब्रेकडाउन कर सकता है। तो ये ग्लूकोज, लैक्टोज, सुक्रोज, माल्टोज को फर्मेंट कर सकता है with the production of acid and gas. इसके अलावा इसके अलावा ये इंडोल नेगेटिव है, H two S production obviously जो इसमें नाम ही है इसका gas gangrene, तो इसमें जो गैस है वो एच टू एस है यानी हाइड्रोजन सल्फाइड है, तो हाइड्रोजन सल्फाइड का प्रोडक्शन पॉजिटिव है। एम आर यानी मिथाइल रेड भी ये पॉजिटिव देता है। और अगर हम लास्टली इसके treatment की बात करें तो treatment के लिए हमारे पास अलग अलग ड्रग्स हैं, जैसे मेट्रोनिडाजोल है, पेनिसिलिन है, सल्फोनामाइड्स हैं, टेट्रासाइक्लिन है और एमॉक्सिसिलिन है। तो हम इसके लिए यूज़ कर सकते हैं ये ड्रग्स। तो lab diagnosis में इतना ही। आगे हम अगले वीडियो लेक्चर में किसी और बैक्टीरिया के बारे में बात करेंगे। Thank you.